दोस्तों welcome to AIMS Computerlogy. इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे अगर आपने Microsoft Excel के अंदर कोई फाइल क्रिएट की है और वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फाइल है, आपने उस पर पासवर्ड क्रिएट करके रखा हुआ है और अचानक से आप उसका पासवर्ड भूल जाते हो और आपकी उस फाइल के अंदर कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेटा है और आप चाहते हो उस डेटा को रिकवर करना, यानी कि उस फाइल में लगे हुए पासवर्ड को रीसेट करना। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम डीपली जानेंगे कि कैसे Excel की फाइल के ऊपर अगर आपने कोई पासवर्ड लगा रखा है और आप वो पासवर्ड भूल गए हो तो उस पासवर्ड को किस तरह से रीसेट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, डिटेल्स में जानने वाले हैं, वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, कोई भी स्टेप बिल्कुल भी मिस मत करना। चलिए सीधी बात, नो बकवास, ये वीडियो शुरू करते हैं खास, लेट्स बिगिन। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इंटर पार्ट में आपको बताया कि Excel की शीट के ऊपर अगर आपने कोई पासवर्ड लगा करके रखा हुआ है और आप वो पासवर्ड भूल जाते हो तो उस पासवर्ड को किस तरह से रीसेट करेंगे, इस वीडियो में डिटेल्स में जानने वाले हैं। जैसे यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट मैंने Excel ओपन करके रखा है और यहाँ पर कुछ डेमो पर्पज है, ठीक है, यहाँ पर कुछ मैंने इंपॉर्टेंट डेटा यहाँ पर लिखा है, यानी कि ये समझो ये जो डेटा है कुछ खास इंपॉर्टेंट है, क्लियर। और मैं चाहता हूँ कि इस डेटा को सिक्योर करना, सिक्योर का मतलब इसको पासवर्ड देना। हम डीपली जानेंगे कि कैसे Excel की शीट को आप पासवर्ड दे सकते हो और पासवर्ड अगर आप भूल जाते हो तो उसको रीसेट किस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ नेम्स लिखे हैं, ये समझो कि कुछ इंपॉर्टेंट नेम है। और फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये जान लेते हैं कि कैसे Excel की शीट को हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, यानी कि उसको पासवर्ड किस तरह से दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर डेटा टाइप करा, इसको पासवर्ड अप्लाई कराने के लिए शीट पर जाएंगे, राइट क्लिक बटन प्रेस करना है, ऑप्शन मिलता है इसमें Protect sheet का, उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर पासवर्ड डाल देंगे, जो भी आप पासवर्ड इसको देना चाहते हैं। मैंने यहाँ पर पासवर्ड फिल कराया और नीचे ओके बटन पे क्लिक करूंगा। अगेन सेम वही पासवर्ड यहाँ पर फिल करा देना है, वन टू थ्री, ये री एंटर के लिए मांगता है, री पासवर्ड, और ओके बटन पर क्लिक करेंगे। अब ये जो शीट है हमारी वो प्रोटेक्ट हो चुकी है। प्रोटेक्ट से बेनिफिट क्या होता है, यानी कि पासवर्ड जो हमने वहाँ पर क्रिएट किया है कि आपने जो भी वर्कशीट के अंदर जो भी डेटा लिखा है वो पूरी तरह से सिक्योर है। मतलब सिक्योर का मतलब ना कोई एम्प्लॉय यानी कि कोई भी इंसान इसको डिलीट नहीं कर सकता। मैं इस पर करूँगा सिलेक्ट और मैं अगर कीबोर्ड से डिलीट बटन प्रेस करता हूँ तो वहाँ पर इस डेटा को कोई भी डिलीट नहीं कर सकता, ना इसमें कोई चेंजेस वगैरह कर सकते हैं। तो ये प्रोडक्ट उसी शीट के ऊपर यानी कि उसी डेटा के ऊपर लगा जाता है प्रोटेक्शन, जहां पर आपका डेटा कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट होता है। Is that clear? तो सबसे पहले हमने ये जाना है कि अगर आप चाहते हो कि इसमें अगर आपको पासवर्ड पता है, ठीक है, तो अगर आप चाहते हो कि इसमें कुछ चेंजेस वगैरह करना तो आप क्या करेंगे, फाइल को ओपन करने के बाद फिर अगेन शीट ऑप्शन पे जाना है और इसमें ऑप्शन मिलेगा आपको अनप्रोटेक्ट शीट का। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो अगर आपको पासवर्ड याद है यहाँ पर पासवर्ड डाल देंगे और यहाँ पर अपना काम करना शुरू कर देंगे। Is that clear? पर हम यहाँ पर सीखने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, अगर आपने जो पासवर्ड यहाँ पर लगाया और आप उसका पासवर्ड भूल चुके हैं, फिर इस डेटा को किस तरह से रिकवर करेंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, जैसे यहाँ पर मैंने ये फोल्डर सॉरी फाइल के अंदर पासवर्ड लगा दिए। पासवर्ड लगाने के बाद आपको करना क्या है, इसमें इस फाइल को आप सेव करेंगे। सेव करने के लिए आपको करना क्या है, फाइल टैब पर जाना है और यहाँ पर सेव एज ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे सेव एज ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर दिस पीसी पे क्लिक करना है। दिस पीसी पे जैसे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर ये ब्राउज पे क्लिक करो। हमको यहाँ डेस्कटॉप पर सेव करना है क्योंकि हमने फोल्डर डेस्कटॉप पर बनाकर रखा हुआ है। मैंने ब्राउज पे क्लिक करा। ब्राउज पे क्लिक करने के बाद मैं डेस्कटॉप पे क्लिक करूंगा। डेस्कटॉप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैंने एक फोल्डर ब्लैंक फोल्डर बना करके यहाँ पर रखा हुआ है, ब्लैंक फोल्डर पास के नाम से। यू कैन सी यहाँ पर देख कर रहा हूँ पास के नाम से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। मैंने जैसे इसको ओपन करा और यहाँ पर इसका नाम आप कुछ भी दे देंगे एक्स वाई जेड, जैसे कि मैंने यहाँ पर दे दिया एम से दिया ए आई एम एस, मैंने ये दे दिया। क्लियर। ये फाइल मतलब ये देने के बाद आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। ओनली बस यहाँ पर जैसे सेव पर क्लिक करेंगे तो ये फाइल उस फोल्डर के अंदर सेव हो चुकी है। एवरी वन नोज दैट, ये तो सभी जानते हैं कि फाइल को किस तरह से सेव किया जाता है। इतना करने के बाद आपको करना क्या है, इस फाइल को यहाँ पर इसको क्लोज कर देंगे, यानी कि जो Excel की शीट है क्लोज करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, जो शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, मैंने इसको क्लोज करा। ठीक है, इतना करने के बाद मैं इसको यहाँ से मिनिमाइज कर देता हूँ। मिनिमाइज करने के बाद आपको यहाँ पर अपने डेस्कटॉप पर आना है। डेस्कटॉप पर आने के बाद यहाँ पर आपको वहाँ पर उस फोल्डर को तलाश करना है जहाँ पर आपने फाइल सेव की है। तो यहाँ पर मैं डेस्कटॉप पर यहाँ पर आ गया हूँ और पास नाम के फोल्डर में हमने वो फाइल सेव की थी। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने वो फाइल शो होकर के नजर आएगी। Is that clear? आपको एक छोटी सी बात यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है, जो भी आपने यहाँ पर Excel की फाइल सेव की है उसके आगे उस फाइल का यहाँ पर एक्सटेंशन नेम आना कंपलसरी है। जैसे Excel है, Excel का जो एक्सटेंशन फाइल नेम होता है वो होता है dot X L S X. Is that clear? तो यहाँ पर हमारी फाइल नेम के आगे एक्सटेंशन नेम शो करके नहीं दिखा रहा है। क्लियर? अगर आप कोई पीसी कंप्यूटर यूज कर रहे हैं और आपके सामने भी ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही है तो मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर एक्सटेंशन नेम अगर आपके सामने शो नहीं हो रहा, अगर आपका शो हो रहा है तो वेल एंड गुड, नहीं हो रहा है तो किस तरह से यहाँ पर शो कराएंगे, आपको फाइल पर क्लिक करना है और ऊपर अगर आप विंडो टेन यूज़ कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर व्यू टैब पर जाना है। व्यू टैब पर जैसे क्लिक करेंगे लास्ट में एक ऑप्शन नाम का ऑप्शन मिलता है यहाँ पर ऑप्शन, उस पर क्लिक करेंगे। नीचे एक ऑप्शन मिलेगा आपको change folder and search option का, उस पर क्लिक करेंगे। जैसे उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर फोल्डर ऑप्शन की एक विंडो ओपन होगी। यहाँ पर आपको व्यू टैब पे अगेन क्लिक करना है और नीचे आकर के यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर इस ऑप्शन को अनचेक कर दीजिएगा। क्लियर दोस्तों, इस ऑप्शन को आप यहाँ पर अनचेक कर देंगे। जैसे यहाँ पर ये ऑप्शन देख रहे हो ना, hide extension for no file types वगैरह। क्लियर? इस ऑप्शन को यहाँ पर अनचेक कर देना आपको, यानी कि इस पर जो टिक लग रहा है उसको अनटिक कर देना है और नीचे अप्लाई पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। यू कैन सी आप यहाँ पर देखेंगे आपकी फाइल के आगे एक्सटेंशन नेम आ चुका है। Is that clear? ये कभी कभी ऐसी ही प्रॉब्लम्स आपके सामने आ सकती है। दोबारा रिपीट करके बता रहा हूँ कैसे करना है। फाइल पे क्लिक करना है, व्यू टैब पर जाना है, ऑप्शंस पे जाएंगे, नीचे ऑप्शन नाम का ऑप्शन मिलता है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको व्यू टैब पर क्लिक करना है। नीचे जैसे स्क्रॉल करके आएंगे आपको यहाँ पर ये ऑप्शन दिख रहा है hide extension for no file types, ये आपका टिक मिलेगा, यहाँ पर इसको अनटिक कर देना है और अप्लाई पर क्लिक कर देना है। क्लियर इतना? तो इसमें इसको क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पर आपको ये नाम शो करके एक्सटेंशन दिखाएगा। Is that clear? उसके बाद आपको करना क्या है, इस फाइल का आपको रीनेम कर लेना है। राइट क्लिक बटन प्रेस करेंगे, नीचे ऑप्शन मिलता है आपको यहाँ पर रीनेम का, उस पर रीनेम पे जैसे क्लिक करेंगे या फिर रीनेम के लिए आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं एफ टू बटन का। जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद एफ टू बटन प्रेस करेंगे। एफ टू बटन प्रेस करने के बाद इसका जो ये एक्सटेंशन नेम है ना दोस्तों, ये हमको चेंज कर देना है। यहाँ पर इसको यहाँ से रिमूव करूँगा। रिमूव करने के बाद यहाँ पर जिप जे आई पी यानी कि जिप फाइल में उसको ये कन्वर्ट करना है। आपको यहाँ पर जेड आई पी यहाँ पर लिख देंगे और एंटर की कैसे यूज़ करेंगे तो ये मांगेगा कि आप इस फाइल को जिप फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, इसको यहाँ पर यस पे क्लिक करेंगे। जैसे इसको यस पे क्लिक करेंगे यू कैन सी आप देखेंगे ये फाइल एक जिप फाइल में कन्वर्ट हो चुकी है। आफ्टर डैट आपको करना क्या है, यहाँ पर इसको राइट क्लिक बटन आपको प्रेस करना है। राइट क्लिक बटन जैसे प्रेस करेंगे आपको यहाँ पर एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक करना है। इस क्लियर? जैसे कि यहाँ पर ऑप्शन देख रहा है, यहाँ पर अगर आपके ऑप्शन मतलब कंप्यूटर के अंदर ये विनरार नाम का एप्लीकेशन नहीं है तो वहाँ पर एक्सट्रैक्ट ऑल का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर देंगे। या फिर जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने ये विनरार नाम का एप्लीकेशन इसके अंदर इंस्टॉल करके रखा हुआ है, तो मैं यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हेयर पे जैसे क्लिक करूँगा यहाँ पर, तो इसको एक्सट्रैक्ट यहाँ पर कर देगा, यानी कि इन्हीं फाइल को। क्लियर? आप देखेंगे यहाँ पर पूरी तरीके से फाइल एक्सट्रैक्ट होकर के यहाँ पर आ चुकी है, यानी कि इसके अंदर जितनी फाइल फोल्डर थी वो सब यहाँ पर इसने एक्सट्रैक्ट कर दी है। उसके बाद आपको करना क्या है, ये Excel नाम का जो फोल्डर है आपको उस पर जाना है, डबल क्लिक करेंगे। इसके अंदर आपको यहाँ पर वर्कशीट नाम का फोल्डर मिलेगा, इसको डबल क्लिक करना है। और यहाँ पर आपके सामने ये शीट हमारी फाइल ओपन होकर के यहाँ पर आ चुकी है। आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इसको राइट क्लिक बटन प्रेस करेंगे। राइट क्लिक बटन प्रेस करने के बाद ओपन विद करना है, इसको वर्ड पैड में ओपन करना है। क्लियर? यानी कि इसके अंदर कुछ कोडिंग्स लिखी हुई है, है ना, ठीक, तो उसको हमें कोडिंग को देखना है, उसमें हमें कुछ चेंजेस करने हैं। तो इस पर मैंने क्लिक करा, राइट क्लिक बटन प्रेस करा, ओपन पे गया और यहाँ से वर्ड पैड पे क्लिक कर देना है। जैसे वर्ड पैड पे क्लिक करेंगे तो वर्ड पैड के अंदर यहाँ पर ये कोडिंग ओपन हो जाएगी आपकी। Is that clear? ये डिपेंड्स करता है आपके डेटा के अकॉर्डिंग। आपके Excel शीट के अंदर कुछ लॉन्ग डेटा अगर लिखा है तो ये कोडिंग उतनी ही लॉन्ग आपके सामने यहाँ पर आई और कुछ टाइम भी यहाँ पर ये ले सकता है, क्योंकि जब लॉन्ग डेटा होगा तो और ये कोडिंग यहाँ पर लोड होने में टाइम भी ले सकता है। क्लियर? तो वहाँ पर मैंने थोड़ा सा ही नाम लिखे थे, आठ दस नेम, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये कोड लिख करके यहाँ पर आया। अब इसमें आपको तलाश करना है कि यहाँ पर प्रोडक्ट कहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि प्रोटेक्शन कहाँ पर लिखा हुआ है। उसको ढूंढने के लिए आपको कोई भी दिक्कत करने की बात नहीं है। आपको करना क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल मुझको तो यहाँ पर ये दिख रहा है, क्लियर, यहाँ पर आपको दिख रहा है, यहाँ पर मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ। प्रोटेक्शन नाम को ये दिख रहा है आपको, ये सीट प्रोटेक्शन, ये टैग यहाँ से शुरू हो चुका है सीट प्रोटेक्शन का। ठीक, तो अगर ये नज़र ना आए आपको करना क्या है, फॉर एग्जांपल अगर आपके सामने कुछ बिग डेटा आ जाता है, सॉरी बिग कोड यहाँ पर आ जाता है काफ़ी बड़ा, तो आपको करना कुछ नहीं है, कंट्रोल एफ बटन प्रेस करेंगे जो ऑब्वियसली फाइंड की शॉर्टकट कीज होती है, तो यहाँ पर आपको लिख देना है प्रोटेक्शन, ठीक है, P R O T E C T I O, मैंने प्रोटेक्शन यहाँ पर लिखा और जैसे फाइंड नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा तो यू कैन सी आप यहाँ पर देखेंगे उसने यहाँ पर उसका सिलेक्शन बना लिया, यानी कि उसको ढूंढ के वो दिखा देता है प्रोटेक्शन हमारा कहाँ पर लिखा हुआ है। बस आपको इतना करना है। इतना करने के बाद मैं इसकी थोड़ी सी जूमिंग बढ़ा लेता हूँ।
आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है, ठीक। इसकी जो ये टैग है यानी कि ग्रेटर देन लेस देन जो यहाँ पर लगा हुआ है, इसको सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद इसका टैग यहाँ से शुरू हुआ और ये लेस देन यानी कि जहाँ तक ये खत्म हो ये यहाँ पर आकर के ख़त्म हुआ है। देख पा रहे हैं आप यहाँ पर, यानी कि ये जो टैग हमारा प्रोटेक्शन का यहाँ से शुरू हुआ था, ठीक, यहाँ से लेस देन से यहाँ से शुरू हुआ था और यहाँ पर ग्रेटर देन पर आकर के नीचे यहाँ पर एंडिंग पॉइंट पे खत्म हो चुका है। तो ये जो टैग है ना, और एक बात छोटी सी तुम्हें याद रखना है कि जैसे हम यहाँ पर सिलेक्शन बनाते हैं ना, तो उससे पहला जो टैग होता है यानी क्लोजिंग टैग यहाँ पर देखना आपको, वो उसका भी सिलेक्शन बना लेता है। ठीक है, तो उससे घबराने वाली बात नहीं है। अगर जैसे हम इसको डिलीट करेंगे तो ये क्लोजिंग टैग और यहाँ पर पेज मार्जिन का ओपनिंग टैग, ये दोनों भी डिलीट हो जाएंगे। तो उसके बाद में हम ऐड भी कर सकते हैं, यहाँ पर नॉर्मली टाइप भी कर सकते हैं। तो बस आपको करना क्या है, इस कोडिंग के अंदर प्रोटेक्शन वाले कोड को यहाँ पर सर्च करना है, कंट्रोल एफ करके, और यहाँ से इसको स्टार्ट करना है यानी कि सिलेक्शन करना है। ये जहाँ तक ये खत्म हुआ है वहाँ पर जाकर के पूरे को सिलेक्शन कर लेंगे और इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे। क्लियर। अब आपको जो टैग हमारे ऑलरेडी यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके थे वो बाय डिफॉल्ट कर लेता है। जैसे कि ये शीट है, शीट का टैग यहाँ से ये जैसे स्टार्ट हुआ है, ठीक है, यहाँ से लेस देन से, ठीक, तो हम यहाँ पर ग्रेटर देन लास्ट में लगा देंगे यानी कि ग्रेटर देन। क्लियर। अब जैसे कि यहाँ पर पेज मार्जिन का टैग स्टार्ट हुआ था, तो टैग स्टार्ट करने के यहाँ पर ये लेस देन यहाँ पर लगा देंगे इतना, यानी कि ये दो टैग हमारे वहाँ डिलीट हो गए जब हमने सिलेक्शन बनाया था, तो यहाँ पर हमने मैनुअल टाइप करा दिया। बस आपको इतना कर देना, ये थोड़ा ध्यान से देख लेना, अगर आप नहीं आओ समझ में पीछे वीडियो को स्किप करके दोबारा देख सकते हो। मैं इस फाइल को अब यहाँ पर इसको सेव कर लेता हूँ। बस इसमें हमने इसमें क्या करा कि वो प्रोटेक्शन वाला जो कोड था वो हमने यहाँ से इसको चेंज कर दिया। फाइल पे जाएंगे, फाइल पे जाने के बाद इस पर सेव पर क्लिक कर देंगे और इसको यहाँ से क्लोज कर देंगे। क्लियर। जैसे मैंने इसको क्लोज करा, उसके बाद अगेन इसको पीछे आ जाना आपको, यहाँ पर बैक इस पर यानी कि पीछे आएंगे और यहाँ पर अगेन पीछे आएंगे, यानी कि यहाँ से जहाँ से हमने ये फाइल ओपन की थी वहाँ पर हमको आ जाना है। वहाँ पर आने के बाद आपको करना क्या है, इन सभी को हमें यहाँ से ये जो चार फाइल है ना, यानी कि जिप फाइल को छोड़ करके इन सभी को हम सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या है, राइट क्लिक बटन प्रेस करना है और यहाँ पर आपको सेंड टू पे क्लिक करना है। नीचे आगे यहाँ पर सेंड टू पे क्लिक करेंगे, इसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर कंप्रेस जिप फोल्डर का, उस पर क्लिक कर देना है यहाँ पर। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑटोमेटिक वो एक और जिप फाइल बना करके दे देगा। Is that clear? यहाँ पर जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर जिप यानी कि X L dot Z I P zip file नाम से फोल्डर यहाँ पर बन के आ चुका है। जिप फाइल एक कन्वर्ट करके यहाँ पर दे दिए और अगेन हमको सेम वही प्रोसेस अप्लाई करना है। मैं इस पर राइट क्लिक बटन प्रेस करूंगा, यानी कि इसको रीनेम करना है मुझको यहाँ पर, यानी कि Excel में कन्वर्ट करना है। जैसे कि हमने यहाँ पर पहले Excel की फाइल को जिप फाइल में कन्वर्ट करा था, अब हमने इसको Excel में अगेन कन्वर्ट करना है। इस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं नाम दे देता हूँ कुछ भी, जैसे कि मैंने यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल नाम दे दिया मैंने A I M S AIIMS ही नाम दे दिया मैंने यहाँ पर। और मैं यहाँ पर इसको जिप को रिमूव करके ये Excel की फाइल में कन्वर्ट कर दूंगा। Excel का जो एक्सटेंशन नेम होता है वो क्या होता है, X L S X, is that clear. और एंटर की जैसे यूज़ करूंगा, यू कैन सी ये मैसेज मांगेगा, ये कह रहा है कि आप इस जिप फाइल को Excel की फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो इसको यहाँ पर बता दो यस, यस पर जैसे क्लिक करेंगे यू कैन सी आप देखेंगे ये फाइल हमारी प्रॉपर तरीके से Excel में कन्वर्ट हो चुकी है। अब मैं इसको ओपन करके देख लेता हूँ, यानी कि इसके अंदर जो भी डेटा था वो अनप्रोटेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है। मैं इसको डबल क्लिक जैसे क्लिक क्लिक करूँगा यहाँ पर ये फाइल हमारी ओपन हो रही है Excel के अंदर।
सो, यहाँ पर हमारी ये फाइल ओपन हो चुकी है प्रॉपर तरीके से और इसमें कोई भी चेंजेस आप करके यहाँ पर देख लेते हैं। हमारे पास डेटा भी प्रॉपर तरीके से यहाँ पर आ चुका है और मैं इसमें कोई भी चेंजेस करता हूँ, जैसे मैंने इस पर क्लिक करा, मैं इसको डिलीट करके देख लेता हूँ। यू कैन सी यहाँ प्रॉपर तरीके से ये डिलीट हो रहा है और मैं यहाँ पर कोई जैसे नाम दूसरा डाल देता हूँ और मैंने यहाँ पर ये नाम डाला और यहाँ पर ये नाम भी टाइप हो रहा है। पहले क्या था यहाँ दोस्तों, पहले ये था कि अगर यहाँ पर पासवर्ड डालते तभी हमें शीट के अंदर कोई भी चेंजेस या डिलीट वगैरह हम कर सकते थे। तो इस वीडियो में हमने जाना है कि कैसे अगर आपकी शीट के अंदर कोई सिक्योर डेटा है और आप उस पर पासवर्ड लगा करके भूल गए हो तो किस तरह से पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव थी, पसंद आए तो लाइक करो, कमेंट्स करो, दोस्तों का शेयर जरूर करो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए आज के लिए बस इतना ही, सीखते रहे सिखाते रहे। Thank you so very much watching this informative video. Bye bye.